Please subscribe my channel, like and share the video. Thank you.
अब तो शाम होने को आई है, मुझे घर जाना चाहिए। चीनू बेचारी मेरी राह देख रही होगी।
ऐसा कहकर जग्गू वापस घर के लिए निकलता है। barish की वजह से जंगल में काफ़ी पानी जमा हो गया था। जंगल में तेज़ तूफानी बारिशें चल रही थीं। sardi भी बहुत ज़्यादा हो गई थी। जग्गू चिड़ा गोलगप्पे बेचने का काम करता था। वो गोलगप्पों का ठेला लगाया करता था और उसके गोलगप्पे बहुत ही मज़ेदार थे। गोलगप्पों के काम से उसके घर का गुजारा बहुत आसानी से हो जाता, लेकिन काफ़ी दिनों की barish ने तो उसका काम आधा कर दिया था। अब कम कम पक्षी ही इसके पास गोलगप्पे खाने आते। जग्गू चिड़ा बहुत ज़्यादा खुददार था। उसके हालात जैसे भी होते वो कभी भी किसी से ना मांगता, बल्कि थोड़े में ही गुजारा कर लेता। दो दिन की छुट्टी करने के बाद भी barish नहीं रुकी थी।
अरे चीनू, अब तुम ही बताओ, मैं और कितनी छुट्टियां करूंगा? ऐसे तो हमारे घर का गुजारा बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये barish तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। मैं ऐसा करता हूँ, आज अपना ठेला लेकर बाजार चला जाता हूँ, क्या पता कोई बिक्री हो जाए।
जी तो नहीं चाहता जी आपको भेजने का, पर क्या करे, दाने भी ख़त्म हो गए हैं, महीना भी ख़त्म होने वाला है और घर का किराया भी देना है। आज आप काम पर चले ही जाएं तो बेहतर रहेगा। फिर जग्गू चिड़ा अपना ठेला लेकर बाजार की तरफ चला जाता है। जग्गू बेचारा barish में सारा दिन अपने ठेले पर खड़ा रहा, परंतु सिर्फ चंद ही पक्षी आए उसके पास गोलगप्पे खाने।
अरे आज तो सिर्फ दो तीन ग्राहक ही आए हैं, ऐसे कैसे चलेगा यार। पहली तारीख है और बंटी कबूतर तो सुबह ही सुबह घर का दरवाज़ा खटखटाने आ जाएगा। अब क्या करूं, बहुत परेशान हूँ।
फिर शाम हो जाती है और जग्गू बेचारा अपना ठेला लेकर वापस घर आ जाता है। क्या हुआ जी, कुछ परेशान लग रहे हैं? लगता है आज भी कोई खास ग्राहक नहीं आए। बताइए ना, क्या खाने के लिए भी कुछ नहीं लाए?
हाँ भाग्यवान, परेशानी तो है, और खाने के लिए तो ये कुछ दाने ले आया हूँ, परंतु घर का किराया कैसे देंगे?
फिर वो दोनों परेशान होकर सो जाते हैं। फिर सुबह अभी उनकी आंख भी नहीं खुली थी कि दरवाजे पर दस्तक होती है। दरवाज़ा खोला तो बंटी कबूतर सामने खड़ा था।
हेलो किराएदारों, कैसे हो तुम लोग? मैंने सोचा तुम लोगों को याद दिला आऊं, आज पहली तारीख है। चलो भाई चलो, शाबाश, मेरा किराया निकालो जल्दी से, मुझे और भी घरों में जाना है और अभी तो दुकानों का किराया लेने के लिए बाजार भी जाना है। जल्दी से किराया दो, शाबाश। अरे कबूतर भैया, आज तो पहली तारीख है, कुछ दिन का टाइम तो दे दिया करो। देखो मेरे भाई, बारिशों की वजह से मेरे पास अभी किराए के पैसे नहीं हैं। तुम कुछ दिन का टाइम दो तो मैं तुम्हें तुम्हारा किराया वापस कर दूंगा। देखो भाई, मेरे कारोबार का हिसाब खराब हो जाता है। अगर मैं इतना टाइम सबको देने लगूं तो मुझे क्या बचत होगी भला। मेरे अपने सौ किस्म के हिसाब होते हैं। पहली तारीख को मैंने भी बहुत सारे बिल चुकाने होते हैं। मैं तुम्हें इतना टाइम नहीं दे सकता। अगर तुम मेरा किराया नहीं दोगे तो कल ही मेरा घर खाली कर दो। नहीं नहीं भैया, मैं तुम्हारी मिन्नती करता हूँ, सिर्फ दो दिन का टाइम दे दो, मैं दे दूंगा किराया। अच्छा ठीक है, सिर्फ कल का दिन है तुम्हारे पास। परसों सुबह सुबह मैं फिर से आ जाऊंगा और अपना किराया लेकर ही जाऊंगा। और अगर तुमने किराया ना दिया तो मैं तुमसे अपना घर खाली करवा लूंगा।
ऐसा कहकर कबूतर चला जाता है और चीनू बेचारी भी सोच में पड़ जाती है कि ऐसा क्या करें कि उनके पास किराए के पैसे आ जाएं। जग्गू के पास और कोई चारा नहीं था। वो फिर से नाश्ता किए बिना ही अपना ठेला लेकर बाजार की तरफ चला जाता है। जग्गू की किस्मत खराब चल रही थी। सुबह से शाम होने को आई, परंतु कोई गाहक न आया और बारिश भी लगातार होती रही। फिर अंधेरा होने लगता है।
अरे आज भी कोई ग्राहक नहीं आया। अब मैं कबूतर को किराए के पैसे कहाँ से दूंगा? या अल्लाह, तू ही मेरी मदद कर दे। अब तो शाम होने को आई है, मुझे घर जाना चाहिए। चीनू बेचारी मेरी राह देख रही होगी।
ऐसा कहकर जग्गू वापस घर के लिए निकलता है। बारिश की वजह से जंगल में काफ़ी पानी जमा हो गया था और उसका ठेला आधा पानी में भीग चुका था। वो बड़ी मुश्किलों से अपने ठेले को घसीटता हुआ वापस जा रहा था कि उसने देखा कि टीना तोती पानी में बहती हुई आ रही है। टीना बेहोश हो गई थी।
अरे टीना बहन, क्या हो गया तुम्हें? या अल्लाह, अब मैं क्या करूं? कहाँ लेकर जाऊं इसको?
जग्गू को कुछ समझ में नहीं आया तो उसने अपने ठेले पर से सारी चीज़ें पानी में फेंक दी और टीना को ठेले पर लिटाकर बुलबुल डॉक्टर के पास ले गया। वहां उसने टीना के पति मिट्ठू तोते को भी बुलवा लिया था।
अरे डॉक्टर साहब, क्या हो गया मेरी पत्नी को? मैं तो इसको घर पर छोड़कर काम पर गया था, तो ये पानी में कैसे बहती हुई आ गई?
मिट्ठू भैया, मैं तो खुद कुछ भी नहीं जानता। मैंने तो अपना ठेला लेकर वापस घर को जा रहा था, तो मैंने देखा कि रास्ते में तुम्हारी पत्नी गिरी पड़ी है। मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैं इसको यहाँ ले आया। अरे जग्गू भाई, आपने बहुत अच्छा किया जो वक्त पर इसको यहाँ ले आए, वरना sardi की वजह से इसको अटैक भी हो सकता था। मैंने इलाज कर दिया है, बस थोड़ी देर में ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी, फिर आप इसे घर ले जा सकते हैं।
थोड़ी देर के बाद टीना को होश आ जाता है। मिट्ठू और टीना जग्गू के इस रवैये से बहुत खुश होते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया जग्गू भैया तुम्हारा। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कैसे तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं। तुमने बहुत एहसान किया है हम पे।
कोई बात नहीं, मुझे ये गवारा नहीं गुजरा कि मैं किसी को मुसीबत में अकेला छोड़कर चला जाता, इसीलिए मैंने टीना बहन की जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी समझा। अच्छा, अब मुझे इजाज़त दें, चीनू मेरा इंतज़ार कर रही होगी।
ऐसा कहकर जग्गू वहाँ से चला जाता है और उसके जाने के बाद टीना मिट्ठू को बताने लगती है कि कैसे जग्गू ने अपना सारा सामान फेंक कर टीना को अस्पताल पहुँचाया है।
हम्म, तो इसका मतलब हमें जग्गू भाई की मदद करनी चाहिए। वो चेहरे से भी मुझे थोड़ा परेशान ही लग रहा था।
जग्गू अपने घर पहुंच गया था और इसी तरह परेशानी में बेचारा सो जाता है। अगली सुबह फिर से बंटी जग्गू के घर आ जाता है और किराया ना होने की वजह से वो उससे घर खाली करवा रहा था कि ऊपर से मिट्ठू और टीना पहुंच जाते हैं।
अरे अरे, ये सब क्या हो रहा है यहाँ? बंटी भैया, किसी की परेशानी में उसकी मदद कर देने से कोई फर्क नहीं पड़ता। और जग्गू बेचारा तो है ही बहुत खुददार। अच्छा, तुम मुझे ये बताओ कि अपना ये घर तुम मुझे कितने पैसों में बेचोगे? मैं खरीदूंगा तुमसे ये घर।
क्या वाकई? अरे मुझे तो पैसों से मतलब है, तुम मुझे पैसे दो और ये घर ले लो। मेरा क्या जाता है, मेरा तो कारोबार है।
बंटी अपना घर मिट्ठू को बेच देता है।
जग्गू भैया, हमने ये घर आपके लिए खरीदा है। आपने मेरी जान बचाकर मुझ पर एहसान किया है। इसके बदले में ये तोहफा तो बहुत छोटा है, प्लीज इसे कबूल कर लीजिए।
अरे नहीं नहीं टीना बहन, हम आपसे ये कैसे ले सकते हैं?
ले लो बहन, तुम समझ लेना ये तुम्हारे सब्र का ही फल है।
फिर जग्गू और चीनू उस घर में पुरसकून जिंदगी बिताने लगते हैं। अब तो उनको किराए की भी चिंता नहीं थी। प्यारे दोस्तों, देखा आपने, नेकी किसी ना किसी सूरत में हमारे पास वापस लौट आती है। बस खुद को लालच से बचाना चाहिए।
एक दफ़ा एक जंगल में रानो चिड़िया रहती थी। रानो बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न थी। रानो को अपने पति जग्गू चिड़े से बहुत प्रेम था। जग्गू और रानो एक दूसरे को बहुत सालों से जानते थे और बहुत कोशिशों के बाद बड़ी मुश्किल से उन दोनों का विवाह हुआ था। शादी हो जाने के बाद भी घूमना फिरना और हर वक्त पार्टीज एंजॉय करना, यही उन दोनों के शौक थे। वो दोनों अपने जीवन में बच्चा नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि वो दोनों पूरी तरह से लाइफ को एंजॉय कर लें तो उसके बाद बच्चों के चक्करों में पड़ेंगे। एक दिन रानो चिड़िया एक अंडा दे देती है।
रानो, मैंने तुमसे कहा ना, मुझे कोई बच्चे बच्चे नहीं चाहिए। तुम ये अंडा फेंक दो। अभी तो ये अंडा है, इसे फेंक दोगी तो इससे जान छूट जाएगी, परंतु कुछ दिनों के बाद ये बच्चा बन जाएगा और मुझे बच्चा नहीं चाहिए।
अरे तो मैं कब कह रही हूँ कि मुझे बच्चा चाहिए? मेरे लिए भी ये एक सरप्राइज ही है। मैं तो खुद चाहती हूँ कि अभी इस झंझट में ना पड़ूं। ठीक है, मैं ऐसा करूँगी, रात को जब कोई देख नहीं रहा होगा तो इसको पुरानी झोंपड़ी के पीछे फेंक आऊँगी।
फिर रानो चिड़िया ऐसा ही करती है। आधी रात को जब चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, तब रानो ने अंडे को फेंक दिया। रानो को तो लगा था कि अंडा गिरने की वजह से टूट चुका होगा, परंतु नीचे सूखी घास होने की वजह से अंडा टूटने से बच गया था। रानो अंडा गिराकर चली जाती है। वहाँ जब सुबह हुई तो पुरानी झोंपड़ी के आगे पीछे वीरान जगह थी, वहाँ कोई भी आता जाता नहीं था।
कुछ दिनों तक तो अंडा ऐसे ही पड़ा रहा। फिर एक दिन सुंदर सी तितली वहां से गुजरती है। ला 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 ला। अरे ये अंडा यहाँ कौन रखकर चला गया? अरे इसमें तो लगता है बच्चा भी है, न जाने कौन से पक्षी का होगा। अगर मैं इसे यहीं रहने दूंगी तो कोई शिकारी इसको शिकार कर लेगा। अरे नहीं, हाय अल्लाह, अब मैं क्या करूं? कम्मो तितली को ये तो पता था कि ये अंडा किसी चिड़िया का है, परंतु वो ये नहीं जानती थी कि ये किसका है। कम्मो तितली एक दूसरे जंगल में चीनू चिड़िया को जानती थी। कम्मो को कुछ समझ में नहीं आया, इसलिए उसने अंडा उठाया और उसे चीनू चिड़िया के पास ले गई। चीनू बहन, देखो ना, ये अंडा कोई वहां सूखी घास पर फेंक गया था। मुझे कुछ समझ में नहीं आया, इसलिए मैं इसे तुम्हारे पास ले आई हूँ। मैं तो एक तितली हूँ, मुझे नहीं पता कि चिड़िया के बच्चे को कैसे पालते हैं। मुझे लगा कि कोई शिकारी इसको खा ना जाए, इसलिए मुझे इसे एक महफूज जगह पर पहुंचा देना चाहिए। कम्मो, तुमने बहुत अच्छा किया, बल्कि मुझे तो लग रहा है कि कुदरत का वरदान है मेरे लिए। मैं जो इतने सालों से बेऔलाद हूँ, हो सकता है अल्लाह ने मुझे मेरा अकेलापन दूर करने के लिए ही दिया हो। मैं इसका अच्छे से ख्याल रखूंगी, बिल्कुल अपनी औलाद के जैसे पालूंगी। तुम बेफिक्र हो जाओ। ऐसा कहकर चीनू चिड़िया अंडे को अपने पास रख लेती है। कम्मो तितली को भी अब कोई फिक्र नहीं थी कि अंडे को कुछ हो जाएगा। वो इसे चीनू के हवाले करके खुद चली जाती है। चीनू चिड़िया को तो अब एक मसरूफियत मिल गई थी। कुछ ही दिनों में वो अंडा फूट गया और उसमें से एक प्यारी सी चिड़िया बाहर आई। चीनू ने इसका नाम टोनी रखा। थोड़े ही दिनों में चीनू को टोनी से बहुत ज़्यादा प्यार हो गया था। मम्मा की जान, तुम कितनी प्यारी हो ना। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूंगी। मैं अपनी बेटी की हर ख्वाहिश पूरी करूंगी। मेरी बेटी अच्छा अच्छा पढ़ेगी, लिखेगी और एक बड़ा आदमी बनेगी। इसी तरह चीनू टोनी को बहुत प्यार से पालने लगती है। टोनी भी अब आहिस्ता आहिस्ता बड़ी हो रही थी। कम्मो तितली कभी-कभी टोनी से मिलने आ जाया करती। टोनी, तुम्हें पता है, तुम्हारी पहली माँ तो मैं ही हूँ। वो तो मैंने तुम्हारी माँ को तुम्हें सौंप दिया, क्योंकि मुझे ये भी पता नहीं था कि चिड़िया को कैसे पालते हैं। <laughs> कम्मो मासी, आप कुछ भी बोलो, पर मेरी मम्मा तो चीनू मम्मा ही है और मैं अपनी मम्मा को बहुत प्यार करती हूँ। खबरदार जो आपने ये कहा कि चीनू मम्मा मेरी मम्मा नहीं है। मैं जानती हूँ, मेरी सगी माँ ने तो मुझे फेंक दिया था। अच्छा ही हुआ कि उसने मुझे फेंक दिया, क्योंकि मेरी मम्मा तो चीनू मम्मा ही है। अगर वो मुझे ना फेंकती तो मुझे चीनू मम्मा कैसे मिलती? अरे कम्मो, क्यों तंग कर रही हो मेरी बेटी को? मत सताया करो मेरी बच्ची को। मेरी बेटी का छोटा सा दिल है बिल्कुल। <laughs> अरे सता कहाँ रही हूँ, मैं तो अपनी बिटिया के साथ मजाक कर रही थी। टोनी बिटिया, तुमने परेशान नहीं होना। टोनी के आ जाने की वजह से चीनू का परिवार तो मुकम्मल हो गया था और वो टोनी के साथ बड़े सुकून से अपना जीवन बिता रही थी। वहाँ रानो चिड़िया के जीवन में बहुत सारी समस्याएं आने लगीं। अब रानो चिड़िया चाहती थी कि उसके भी बच्चे हों, परंतु उसको दोबारा बच्चे नहीं हुए। उसने हर जगह से अपना इलाज करवाया, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जग्गू भी अब उसके साथ पहले जैसा नहीं रहा था। उनकी हर वक्त लड़ाई रहने लगी। अब जग्गू उसे हर वक्त बेऔलादी के ताने देता।
अरे कमबख्त औरत, कुछ खाने को मिल जाएगा या नहीं? पता नहीं हर वक्त तुम्हारा दिमाग कहाँ लगा रहता है। एक औलाद तक तो दे नहीं सकी मुझे।
आपके कहे में आकर अगर मैंने अपना अंडा फेंका ना होता तो आज मेरी भी औलाद होती। मुझे कुदरत भी इसीलिए सज़ा दे रही है, क्योंकि जब इसने मुझे औलाद देनी चाहिए तो मैंने इसे फेंक दिया, और तब तो आपको भी बच्चे नहीं चाहिए थे ना। अब क्या हुआ? अब क्यों मुझे ताने दे रहे हैं?
चलो जी, शुरू हो गया तुम्हारा रोना धोना। एक तो बात मुंह से निकली नहीं तो इसका रोना धोना शुरू हो जाता है। सुकून तो कहीं गायब ही हो गया है इस जीवन से।
जग्गू रानो से नाराज होकर घर से बाहर चला जाता है और रानो चिड़िया रोती रह जाती है। शाम हो चुकी थी और जग्गू अभी तक घर वापस नहीं आया था। फिर रानो को खबर मिलती है कि जग्गू का एक्सीडेंट हो गया है और एक्सीडेंट की वजह से जग्गू मौका पर ही मारा गया था। अब रानो चिड़िया बिल्कुल अकेली रह गई थी।
रानो को अब शिद्दत से एहसास हो गया था कि उसकी भी कोई औलाद होती तो वो आज अकेली ना होती। रानो बहुत दुखी रहने लगी थी। वो कभी-कभी अपने सुकून के लिए पुरानी झोंपड़ी के पास चली जाती थी, जहां उसने अपना अंडा गिराया था। एक दिन वो वहां बैठी रो रही थी कि तितली वहां से गुजरती है। अरे बहन, क्या हुआ? ऐसे क्यों रो रही हो? कोई बहुत ही बड़ा दुख लगता है तुम्हें जो अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। मुझे बताओ, क्या बात है?
<laughs> अरे बस क्या बताऊं, मैं अपने कर्मों का नतीजा ही भुगत रही हूँ। मैं तो वो बदनसीब हूँ जिसने अपनी ही औलाद को अपने हाथ से फेंक दिया था। बस इसीलिए रो रही हूँ।
रानो ने रोते रोते कम्मो को सब कुछ बता दिया। अरे क्या, जो अंडा तुमने यहाँ फेंका था वो तुम्हारा था? अरे क्या तुम्हें पता है, मैंने वो अंडा उठाकर चीनू बहन को दे दिया था और उसमें से बहुत ही प्यारी बच्ची निकली, टोनी, जिसकी चीनू चिड़िया परवरिश कर रही है। तुमने बहुत गलत किया रानो, भला कोई अपनी सगी औलाद के साथ भी ऐसा करता है? फिर जैसे ही रानो को पता चला कि उसकी बच्ची चीनू के पास है तो वो चीनू के पास अपनी बच्ची वापस लेने पहुंच जाती है। जाहिर है चीनू ने भी टोनी को बहुत प्यार से पाला था। वो किसी कीमत पर भी टोनी को उसकी सगी माँ को देने के लिए राजी नहीं थी। रानो को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसलिए वो तोते महाराज के पास पहुंच जाती है।
तोते महाराज, मेरी मदद कीजिए, मैं बहुत दुखी हूँ।
फिर वो तोते महाराज को सारी बात बता देती है। तोता अपनी अदालत में चीनू और टोनी को बुलवा लेता है।
देखो चीनू, मैंने तुम्हारी बात भी सुन ली है। वो टोनी की सगी माँ है, उसका भी अपनी औलाद पर पूरा अधिकार है। इसलिए टोनी को कुछ अरसे के लिए उसकी सगी माँ को दे देना चाहिए और ये देख लेना चाहिए कि टोनी उसके पास खुश है या नहीं।
चीनू रोती रही, मगर उसे टोनी को रानो को देना ही पड़ा। रानो टोनी को लेकर अपने घर आ जाती है। कुछ दिन टोनी वहाँ रही, मगर रानो महसूस कर रही थी कि टोनी वहाँ खुश नहीं थी।
क्या मेरा बच्चा, मैं जहाँ जाती हूँ तुम वहाँ से उठ जाती हो। मैं अगर घर के अंदर होती हूँ तो तुम घर से बाहर आ जाती हो, और जब मैं बाहर तुम्हारे पास आऊँ तो तुम यहाँ से अंदर चली जाती हो। ऐसे कैसे चलेगा? चलो अंदर आओ,
मैंने तुम्हारे लिए बहुत ही मज़ेदार नूडल्स बनाए हैं, हम दोनों मिलकर खाते हैं। रानो ने टोनी की बहुत मिन्नत की, मगर टोनी ना मानी।
मैं कहती हूँ खा लो खाना, वरना लगाऊंगी दो थप्पड़ तुम्हें, सारा लाट बाहर आ जाएगा। तंग करके रखा है।
रानो टोनी पे गुस्सा करके अंदर चली जाती है। टोनी बेचारी डांट खाकर रोने लगती है। थोड़ी देर के बाद रानो को एहसास हुआ कि उसने टोनी के साथ गलत किया है। वो फिर से टोनी के पास आती है।
मुझे माफ़ कर दो मेरी बच्ची, मैं अपनी ममता के हाथों मजबूर हूँ।
ओह, तब कहाँ थी आपकी ममता जब आपने मुझे फेंक दिया था। मुझे छोड़ के जाते समय एक बार भी मेरे बारे में नहीं सोचा। और वो माँ जिसने मेरा पालन पोषण किया, बिना किसी लालच के मुझे अपने घर में हिफाजत से रखा, आज आपने मुझे उससे भी छीन लिया। मैं कुछ नहीं जानती, मेरी मम्मा तो चीनू मम्मा ही है। मुझे आपसे मम्मी की खुशबू नहीं आती। मुझे जाने दें, मैं वापस अपनी मम्मा के पास जाना चाहती हूँ। ऐसा कहकर टोनी रोने लगती है। रानो को भी टोनी की बातें दिल पर लगी थीं। उसने काफ़ी देर सोचने के बाद फैसला किया कि वो टोनी को वापस चीनू को ही दे देगी। फिर रानो टोनी को लेकर चीनू के पास चली जाती है। चीनू टोनी को देखकर बहुत खुश हो जाती है और उसे गले से लगा लेती है। अरे मेरी बच्ची, शुक्र है तुम मुझे देखने को मिली, वरना मैं तो तुम्हारे बिना मर ही जाती।
मुझे माफ़ कर दो चीनू बहन, मुझे एहसास हो गया है कि मैं टोनी को डिज़र्व ही नहीं करती। तुमने ही इसे पाला है और तुम ही इसकी माँ हो। पैदा करने वाली माँ से ज़्यादा पालने वाली माँ का हक है। ये लो, संभालो अपनी बेटी को।
ऐसा कहकर रानो चिड़िया टोनी को छोड़कर वापस चली जाती है। टोनी भी अपनी माँ से मिलकर बहुत खुश थी और इस तरह वो दोनों माँ बेटी फिर से खुशी-खुशी रहने लगते हैं।
कहा जाता है कि सुंदरवन गांव में पत्थर के पक्षी थे। हर कोई जानता था कि गांव के बीचों बीच एक पेड़ था जिस पर झूला डाला गया था। वो झूला रामू काका ने डाला था। रामू काका की अपनी कोई औलाद नहीं थी, इसीलिए उसे बच्चे बहुत अच्छे लगते थे। वो गांव के हर बच्चे को अपने बच्चे के जैसे प्यार करता। पुराने ज़माने में जब लोग पार्क में इतना नहीं जाते थे तो इसी तरह से लोग दरख्तों पर झूले डाल लिया करते। रामू काका को भी ये आइडिया आया कि उसे बच्चों के लिए पेड़ पर झूला डालना चाहिए ताकि बच्चे इस पर झूले झूलें और खुश हो जाएं।
झूला डालने के बाद गांव के सारे छोटे बच्चे इस पर झूले झूलते और सारा दिन वहीं खेलते। रामू काका भी बच्चों को खेलता हुआ देखकर बहुत खुश हो जाता। फिर रामू काका के मरने के बाद भी बच्चे इसी तरह झूला झूलते रहे। लेकिन एक दिन वहाँ एक हादसा हो गया। कुछ बच्चे जो वहाँ खेल रहे थे, उनमें से एक बच्चा झूले की ऊंचाई से गिरकर मर गया और उसी दिन के बाद से झूले पर आत्माओं का बसेरा रहने लगा। कहा जाता है कि इस झूले पर एक भूतिया चिड़िया की आत्मा रहती थी और उसके बाद जो बच्चा भी झूला झूलने के लिए जाता वो पत्थर का हो जाता। और अब इस झूले पर कोई नहीं जाता था। गुजरने वाले भी बहुत दूर से गुजरते ताकि झूले का सामना न करना पड़े। बबली कबूतरी और तोता इस गांव में नए आए थे और वो बेचारे ये नहीं जानते थे कि इस झूले पर जो कोई भी जाता है वो पत्थर का बन जाता है। एक दिन बबली अपने पिता से जिद करने लगती है।
पापा, मुझे ये गांव घूमना है। हम जब से यहाँ आए हैं मैं घर से बाहर भी नहीं निकली। पापा, जब हम यहाँ आ रहे थे ना तो मैंने गाड़ी में से देखा था, वहाँ पेड़ पर एक बहुत अच्छा झूला है। मुझे वो झूला झूलने के लिए जाना है।
अरे मेरी बच्ची, ले जाऊंगा तुम्हें झूला झूलने के लिए भी। अभी तो मुश्किल से हमारी शिफ्टिंग भी कंप्लीट नहीं हुई। जरा मुझे फ्री तो हो लेने दो, तो मैं तुम्हें ले जाऊंगा।
नहीं पापा, ये सब काम तो होते रहेंगे, मुझे आज ही जाना है। प्लीज़ ना पापा, प्लीज़ आज शाम को मुझे ले जाए ना।
तोता अपनी बेटी की जिद के आगे हार गया था और वो उसे शाम को वहाँ ले जाने के लिए तैयार हो जाता है। तोता तो ये नहीं जानता था कि वो झूला बहुत खतरनाक है। वो अपनी बेटी को वहाँ ले गया। उसने बबली को झूले पे बिठाया और उसको झुलाने लगा।
ए ये लो, ए ये और लो, और ऊंचा, ये मजा आ रहा है ना बबली? ए बबली, अरे कुछ बोलती क्यों नहीं? क्या सांप सूंघ गया है तुम्हें बबली?
तोता काफ़ी देर से बबली से बातें कर रहा था, मगर वो किसी बात का जवाब ही नहीं दे रही थी। तोते ने झूला रोक दिया और वो ये देखकर हैरान रह गया कि बबली बिल्कुल पत्थर बन चुकी थी। वो डर जाता है।
बबली, क्या हुआ मेरी बच्ची? अरे ये क्या हो गया? हाय रब्बा, मेरी मासूम बच्ची तो पत्थर की हो चुकी है। अरे कोई है, कोई है जो मेरी मदद करे? हाय बबली, ये क्या हो गया?
तोता भागा भागा वापस गांव आ जाता है और रोता रोता गांव वालों के पास जाता है। रानो के घर का दरवाज़ा खटखटाता है। रानो और चीनू इस गांव के पुराने रहने वाले थे।
अरे भैया क्या बात है, इतना क्यों घबराए हुए हो? किसी ने कुछ कहा है क्या?
फिर तोता रानो को सारी बात बता देता है। चीनू चिड़िया भी पास खड़ी सब कुछ सुन रही थी।
तोते अंकल, हम गांव वाले तो ये अच्छी तरह से जानते हैं कि झूले पे जो कोई भी जाता है वो पत्थर का हो जाता है, लेकिन आप यहाँ नए आए हैं इसलिए आप ये नहीं जानते थे।
हाय, क्या मतलब है इस बात का? क्या मैं अब अपनी बच्ची को दोबारा नहीं देख पाऊंगा? नहीं, मैं तो मर जाऊंगा। हाय
माँ, मुझे लगता है कि अब इस भूतिया चिड़िया से निमटने का समय आ गया है। बस बहुत हो गया, बहुत सारे पक्षियों की जिंदगियों के साथ वो खेल चुकी है। आखिर कब खत्म होगा इसका बदला? बस मैंने सोच लिया है, मैं वहाँ जाऊंगी और उससे बात करूंगी जाके।
बिल्कुल नहीं, तुम नहीं जाओगी वहाँ। तुम मेरी एक ही बेटी हो, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो?
माँ, किसी को तो हिम्मत करनी ही होगी ना, वरना आए दिन पक्षी पत्थर के होते रहेंगे। प्लीज समझने की कोशिश करें, मुझे जाना है।
मैं अपनी बेटी को वापस लाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। मैं हूँ तुम्हारे साथ, बस मुझे ये बताओ कि क्या करना होगा मुझे। और आप बहन जी, आप फिक्र ना करें, आपकी बेटी को कुछ नहीं होगा।
रानो के लाख मना करने के बावजूद चीनू इसकी कोई बात नहीं सुनती और घर से निकल जाती है बबली को आज़ाद करवाने के लिए।
या अल्लाह, मेरी बच्ची की हिफाजत करना, इसको सही सलामत वापस घर पहुंचाना।
तोता चीनू को लेकर झूले के पास पहुंच जाता है। वहां बहुत सारे पक्षी थे जो पत्थर बन चुके थे। भूतिया चिड़िया की आत्मा बस झूले पर ही अपना जादू चला सकती थी। तक कोई झूले से दूर खड़ा रहता तब तक वो कुछ नहीं कर सकती थी।
ए भूतनी, आओ, मैं तुमसे बात करने आई हूँ। देखो, मैं नहीं डरती तुमसे। आज मुझे साफ-साफ बता दो, कब तक तुम इन मासूम पक्षियों से बदला लेती रहोगी? आखिर कब खत्म होगा तुम्हारा इंतकाम?
हा हा हा।
हा, इंतकाम इंतकाम तो तब तक लेती रहूँगी जब तक सुंदरवन गाँव का एक एक पक्षी दफन नहीं होगा। मैं कभी नहीं भूल सकती कि कैसे मैं इस झूले से गिरकर मर गई थी। मैं मदद के लिए बुलाती रही, परंतु कोई मेरी मदद के लिए नहीं आया। इस गाँव के पक्षियों ने मुझे मरने के लिए छोड़ दिया था और इसीलिए मैं एक एक से बदला ले रही हूँ।
दादा देखें भूतनी जी, आप मुझे बताएँ आपको कैसे मुक्ति मिलेगी। मैं हर वो चीज़ करने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे मेरी बच्ची वापस चाहिए। मैं आपकी मिन्नत करता हूँ, खुदा के लिए मुझ पर और मेरी बेटी पर दया करें।
हा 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 हा, मुक्ति तू दिलाएगा मुझे मुक्ति, ये तेरे बस की बात नहीं है। तू निकल यहाँ से, वरना तुझे भी पत्थर बना दूंगी।
तोते अंकल, अभी हमें यहाँ से जाना चाहिए, फिर इस मसले का हल भी सोच लेंगे। अभी तो हम जा रहे हैं भूतनी, लेकिन मैं जल्दी ही तुम्हें भी देख लूंगी।
चीनू तोते को वहाँ से लेकर वापस चली जाती है, लेकिन वो भी सोच रही थी कि आखिर वो ऐसा क्या करे जिससे इस भूतिया चिड़िया से छुटकारा मिल सके।
चीनू बेटी, मुझे लगता है हमें पुराने पक्षियों से जाके मिलना चाहिए जो रामू काका को जानते थे, क्योंकि वो इस हादसे के बारे में अच्छी तरह से जानते होंगे। चीनू बेटा, आप मुझे बताओ कि सुंदरवन गांव का सबसे बूढ़ा पक्षी कौन है?
जी अंकल, मैं जानती हूँ, कालू दादा हमारे गांव के सबसे बड़े बुजुर्ग हैं। आए हम उनके पास चलते हैं, ज़रूर वो कोई हल बताएंगे इस मसले का।
चीनू और तोता कालू कौवे के पास चले जाते हैं। वहां पहुंचकर अपनी समस्या का हल पूछते हैं कालू दादा से।
ओह, ओह, बच्चों, मैं तो अब बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, परंतु तुम लोगों की समस्या का एक उपाय है मेरे पास। मैंने अपने जीवन में बहुत सारी भूतनियों को भगाया है। मेरे पास जो उपाय है उसके लिए बस थोड़ी हिम्मत करनी होगी।
कालू दादा, आप मुझे बताएं, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ।
<laughs> ठीक है, तो फिर मेरी बात गौर से सुनो। भूतिया चिड़िया की आत्मा का जादू सिर्फ झूले पर चलता है, झूले से बाहर वो कुछ नहीं कर सकती। तो मेरे पास एक प्लान है, तुम्हें उस दरख्त को ही काटना होगा जिस पर वह झूला है। पेड़ के कट जाने से झूला नहीं रहेगा तो भूतनी को उसे छोड़कर जाना ही होगा। बस याद रहे, पेड़ को काटते समय भूतनी तुम्हें डराएगी और तंग करेगी, परंतु तुमने खौफजदा नहीं होना, बल्कि अपना काम करते रहना है। समझ गए हो ना?
फिर कालू चीनू को रक्षा कवच भी देता है ताकि उसे डर ना लगे। उसके बाद तोता और चीनू फौरन से पेड़ काटने पहुंच जाते हैं। जैसे ही उन्होंने पेड़ को काटना शुरू किया,
अबे क्यों काट रहे हो इस पेड़ को? छोड़ दो प्लीज, खुदा के वास्ते छोड़ दो। मैं वचन देती हूँ, आइंदा किसी को कुछ नहीं कहूँगी।
अच्छा, तुम तो बड़ा इंतकाम लेना चाहती थी। अब बोलो, अब क्या हुआ जो माफिया मांगने लगी? हाँ, अब जाओ जहाँ से आई हो। पेड़ के कटते ही सारे पत्थर बने पक्षी फिर से जिंदा हो गए और चलने फिरने लगे। बबली भी दौड़ती हुई आई और अपने पिता से आके मिली और इस तरह वो सब खुशी-खुशी सुंदरवन गांव में रहने लगे। रानो चिड़िया चीनू की मौसी है। रानो के अपने बहुत सारे खेत हैं। वो फसल उगाकर बेचने का काम करती है। इस साल रानो ने मूंगफली उगाई थी। चीनू चिड़िया को मूंगफली बहुत पसंद थी। रानो मासी चीनू के लिए एक बोरी मूंगफली लेकर आई थी। अरे मौसी, इतनी बड़ी बोरी लेकर कहाँ आ गई तुम? इतनी ज़्यादा मूंगफली खाकर क्या मैंने अपने पेट में दर्द करवाना है?
धत तेरे की, इतनी बड़ी बोरी केवल तेरे लिए थोड़ी लाई हूँ। मैं तो इसलिए लाई हूँ, तुम खुद भी खाना और अपने साथ दूसरे पक्षियों को भी देना।
बहुत शुक्रिया मासी आपका। अच्छा छोड़ो ये सब, आप मुझे बताएं, आपके जंगल में सब खैरियत है ना? घर पर सब कैसे हैं?
हाँ बेटा, सब ठीक हैं, बस फसल के कामों में ही मसरूफ हैं सब। मैं तो तेरा हिस्सा अलग करके तेरे लिए फ़ौरन से ले आई। अच्छा, मुझे इजाज़त दो, मैं ज़्यादा देर नहीं रुक सकती, घर पे बहुत सारा काम फैला हुआ है।
रानो मासी चीनू को मूंगफली देकर वापस चली जाती है। रानो मासी के जाते ही चीनू के घर पर जंगल के सारे पक्षी जमा हो गए थे।
मम्मी मम्मी, सबसे पहले मूंगफली मुझे दो। मुझे भी मूंगफली सबसे ज़्यादा पसंद है। और खबरदार जो तुमने इन पक्षियों को दी मूंगफली। हम्म, बुरी बात है, ऐसे नहीं कहते। और वैसे भी इतनी ज़्यादा मूंगफली खाने से पेट में दर्द पड़ जाता है। ये बोरी तो बहुत ज़्यादा है, हम जितनी भी खा लें फिर भी हमसे अकेले नहीं खाई जाएगी। और अगर हम मिल बांट कर खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। पिंकी अपनी मम्मी की बात मान जाती है और फिर चीनू बारी बारी जंगल के दूसरे पक्षियों में मूंगफली बांटती है। हर कोई अपना अलग अलग बर्तन लेकर आया था।
अरे चीनू बहन, मुझे भी मूंगफली बहुत पसंद है, इसलिए मुझे थोड़ी ज्यादा देना, मेरा थोड़े से कुछ नहीं बनने वाला।
हाँ भैया, हाँ ज़रूर, तुम जितनी चाहो ले जाओ।
अरे वाह चीनू, तुम्हारा दिल तो बड़ा खुला है। अच्छा जरा बात सुनो, कालू को अलग बर्तन में देना और मुझे अलग बर्तन में, क्योंकि ये कालू बड़ा बेईमान है, ये अपनी खाकर मेरी भी खा जाएगा।
और इस तरह चीनू चिड़िया सारे पंछियों में मूंगफली बांट देती है। अब सभी के घर में मूंगफली थी और वो सब sardi की रात में जंगल में आग जलाकर खाया करते थे और मिलकर बातें किया करते थे। फिर कुछ दिन इसी तरह गुजर जाते हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता पक्षियों की मूंगफली ख़त्म होने लगी थी।
कालू जी, हमारी मूंगफली तो ख़त्म हो गई है। पता है चीनू के घर में अभी तक मूंगफली है। कालू जी मैं क्या करूं, मेरा तो पेट ही नहीं भर रहा।
अबे चुप करो लालची कहीं की, तुम्हारा लालच तो कभी खत्म नहीं होगा। दो बार तो अलग अलग मांग चुके हैं हम, अब क्या उससे उसका हिस्सा भी छीन लेना चाहती हो?
गोरी कालू के सामने तो चुप कर जाती है, मगर उसके अंदर का लालच ख़त्म नहीं हो रहा था। फिर एक दिन चीनू चिड़िया जंगल से बाहर गई हुई थी और पिंकी भी उसके साथ थी। वहाँ गोरी और कालू भी आवारागर्दी कर रहे थे। गोरी ने देखा कि चीनू का घर बिल्कुल खाली है।
अरे कालू जी, वो देखो चीनू अपने घर में नहीं है। मैं तो कहती हूँ इससे अच्छा मौका हमें नहीं मिलने वाला। आपको बस चीनू से मूंगफली मांगते हुए शर्म आ रही थी ना, और अब तो वो घर पर है ही नहीं, तो इसका मतलब हम दोनों
उसकी मूंगफली चोरी कर लेते हैं। अरे हाँ गोरी, दिल तो मेरा भी बहुत कर रहा है, यहाँ कोई नहीं देख रहा, चलो चीनू के घर में छापा मारते हैं।
ऐसा कहकर वो दोनों चीनू के घर में दाखिल हो जाते हैं और चुपके से चीनू के घर में हुई मूंगफली चुरा कर ले जाते हैं। वो जब उसे चुरा कर ले जा रहे थे तो कबूतर बैठा ये सब कुछ देख रहा था। गोरी ने भी अचानक से मुड़कर देखा तो उसने भी कबूतर को देख लिया।
हाय हाय कालू जी, गजब हो गया। बंटी कबूतर ने हमें चोरी करते हुए देख लिया है। अब तो वो फौरन से जाकर चीनू को बता देगा। हाय अल्लाह, अब क्या होगा?
अरे इसमें इतना घबराने वाली कौन सी बात है? चीनू बहन तो कहीं शाम को ही लौटेगी, तब तक हम ये मूंगफली चट कर जाएंगे। चलो आओ, अब हम इसे खा लेते हैं।
ऐसा कहकर वो दोनों मूंगफली खाने लगते हैं। वो दोनों बेवकूफ़ मूंगफली खाते जा रहे थे, परंतु वो ये नहीं जानते थे कि ज़्यादा मूंगफली खाने से पेट में दर्द पड़ जाता है। थोड़ी ही देर में उन्होंने सारी की सारी मूंगफली खा ली। वहाँ चीनू के वापस घर आते ही बंटी कबूतर उसको सब कुछ बता देता है। चीनू को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है। क्या उनकी ऐसी की तैसी, मैंने सबसे ज़्यादा मूंगफली कालू और गोरी को ही दी थी, फिर भी उनका पेट नहीं भरा। चलो बंटी, तुम मेरे साथ चलो, हम अभी पूछेंगे उनको। चीनू बंटी को साथ लेकर कालू के घर पहुंच जाती है। क्या तुम दोनों को शर्म नहीं आई मेरे घर पे चोरी करते हुए? अगर तुम लोगों को मूंगफली पसंद है तो क्या मुझे पसंद नहीं है? चलो चुपचाप मेरी मूंगफली मुझे वापस कर दो, ये अच्छी बात नहीं है, समझे?
अरे चीनू बहन, तुमने सोचा भी कैसे? क्या तुम्हें हम चोर लगते हैं? जिस किसी ने भी तुम्हारे कान भरे हैं, गलत भरे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम चाहो तो हमारे घर को अंदर से देख लो। हाँ।
रहने दो रहने दो, अब तक तो तुम लोग मूंगफली खा भी चुके होगे, इसीलिए तो कह रहे हो घर को अंदर से देख लो। बच्चू देख लूंगी तुम्हें। चलो बंटी वापस चलें।
चीनू उन दोनों से नाराज़ होकर वापस चली जाती है। उसके जाते ही कालू और गोरी हंसने लगते हैं। उन दोनों ने चोरी की थी, इसलिए उनको सज़ा भी तो मिलनी थी। खुदा का करना ऐसा हुआ कि शाम होते ही उन दोनों के पेट में सख्त वाला दर्द पड़ गया।
हाय कालू जी, मैं तो मर ही जाऊंगी। आए हाँ, सच में बहुत दर्द हो रहा है। आए।
अरे गोरी, तुम तो मुझे बता रही हो, तो मैं किसको बताऊं? हाय, मेरे तो खुद पेट में बहुत सख्त वाला दर्द हो रहा है। लगता है ऐसे आराम नहीं आने वाला। चलो हम दोनों डॉक्टर के पास चलते हैं।
फिर वो दोनों बुलबुल डॉक्टर के पास जाते हैं।
अब, अब, हाँ भाई, अब आप मुझे बताएं कि कल आपने क्या खाया था, तभी तो मैं कोई दवाई लिख सकूंगा।
डॉक्टर अभी उन दोनों से बात कर ही रहा था कि उसके क्लिनिक पर चीनू चिड़िया भी पिंकी को लेकर आ जाती है।
अरे क्या हुआ मरीजों, मैं आप दोनों से पूछ रहा हूँ, सच सच बताएं कल ऐसा क्या खाया था जिसकी वजह से दोनों को पेट में दर्द हो रहा है?
डॉक्टर के बार बार पूछने पर उन दोनों को अपनी जुबान खोलनी पड़ी, क्योंकि अगर वो डॉक्टर से झूठ बोलते तो उनको पेट दर्द का आराम नहीं आना था। इसलिए गोरी ने सब कुछ सच सच बता दिया।
डॉक्टर साहब, हम दोनों ने कल बहुत ज़्यादा मूंगफली खा ली थी और ऊपर से हमने चीनू बहन से झूठ भी बोला। चीनू बहन, तुम भी हमें माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई।
कोई बात नहीं, तुम दोनों अगर अपनी गलती पर शर्मिंदा हो तो जाओ, मैंने भी तुम्हें माफ़ किया। फिर बुलबुल डॉक्टर कालू और गोरी को बड़े बड़े टीके लगाता है। टीके लगने की वजह से उन दोनों को पेट दर्द का आराम आ गया था और उसके बाद वो दोनों तौबा कर लेते हैं कि आइंदा कभी कोई चीज़ चोरी करके नहीं खाएंगे। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी पसंद की चीज़ भी एक सीमा में रह के खानी चाहिए। ज़्यादा खाने से तबीयत ख़राब भी हो सकती है।